Morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. In this video you are watching class 9th science physics question लेके आए हुए हैं जो कि MCQ क्वेश्चन है। तो ये परीक्षा के दृष्टिकोण से बच्चों काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसी को हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं क्या क्वेश्चन कह रहा है कि दाब का एसआई मात्रक क्या है। तो दाब का एसआई मात्रक आपका पास्कल होता है, इसे आप याद रखिए। इस तरह से आपको एग्जाम में MCQ क्वेश्चन है, आपके पास इस तरह से आंसर को दिया रहेगा। बच्चों क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करते हैं, दाब का राशि है क्या, अदिश राशि, सदिश राशि या दोनों होता है या इनमें से कोई नहीं होता। तो इसका आंसर बता सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। करेक्ट आंसर होगा अदिश राशि होते हैं। दाब क्या है, अदिश राशि है। अब बताते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन की बात करें, प्रणोद का मात्रक क्या होता है। प्रणोद का मात्रक आपका न्यूटन होता है, इसे आप याद रखिएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन की बात अगर करें तो भार की मात्रा क्या होता है, तो भार की मात्रा आपका न्यूटन होता है। इस तरह से क्वेश्चन को बच्चों याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें तो घनत्व का एसआई मात्रक क्या है, तो ऑप्शन नंबर वन सही होगा, किलोग्राम मीटर, ऊपर में माइनस है क्यू, तो इसको याद रखिएगा। आपको यहाँ पर माइनस छोड़ देगा, थ्री देगा तो वो भी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा, तो इसलिए इसको याद रखिएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें कि द्रव्यमान का एसआई मात्रक क्या होता है, तो आंसर होगा किलोग्राम। छब्बीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो भार का मान सभी जगह होता है, क्या होता है, असमान होता है, ऐसा रखेंगे। बाकी ये क्वेश्चन आपका ऑप्शन ये गलत है, तो ये आपका सही होगा। आइए चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पर कि द्रव्यमान का मान सभी जगह क्या होता है, तो द्रव्यमान का मान सभी जगह समान होता है, ये आपका ऑप्शन सही रहेगा। आइए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की बात करें, एक किलोग्राम द्रव्यमान वाले पिंड का भार कितना होता है, आंसर होगा नाइन पॉइंट एट न्यूटन होता है। अब क्वेश्चन नंबर उनतीस की अगर बात करते हैं कि जब किसी तरल में किसी वस्तु को डूबने पर तरल द्वारा ऊपर की ओर लगने वाला बल क्या कहलाता है, तो उत्प्लावन बल कहलाता है, जिसको उपला जाता है, वो आप याद रखेंगे। तीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे बच्चों। एक वस्तु का द्रव्यमान दस किलोग्राम है तो पृथ्वी पर इसका भार कितना होगा, आपको बताना है। करेक्ट आंसर क्या होगा, अंठानवे न्यूटन होगा इसका। अगर इसको विस्तृत चाहिए डिफिनेशन के साथ क्वेश्चन तो कमेंट अभी करें। इकतीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो किसी वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर साठ न्यूटन है, उसका भार क्या होगा, तो इस तरह से क्वेश्चन आपका दिया रहेगा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, टेन न्यूटन। बत्तीस नंबर क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो साठ किलोग्राम द्रव्यमान के किसी मनुष्य का चंद्रमा पर भार कितना होगा, तो आंसर होगा आपका एक सौ न्यूटन होता है, क्योंकि ग्रेविटी पावर का अगर देखा जाए तो दस मीटर प्रति स्क्वायर इसमें दिया हुआ है। इस तरह से इसको याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की अगर बात करते हैं कि अंतरिक्ष में साठ किलोग्राम द्रव्यमान वाले मनुष्य का भार कितना होता है, तो शून्य होता है। यानी कितने भी किलोग्राम का आदमी रहे तो मनुष्य वहाँ चंद्रमा पर अंतरिक्ष में जाएंगे तो अंतरिक्ष में उसका भार शून्य होता है।
अब क्वेश्चन नंबर हम बात करें हैं चौंतीस की, तो प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो उसको दाब कहते हैं। ये आपका सही आंसर होगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो किसी वस्तु की सतह पर लंबवत लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो उसको प्रणोद कहते हैं। ये आपका बच्चों सही आंसर होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छा रहा तो एक लाइक अवश्य कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू जारी रखें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में न्यू अपडेट के साथ नए क्वेश्चन लेकर आएंगे। Thank you.